नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में गर्मी को लेकर शिक्षा विभाग अलर्ट, स्कूल में बजेगी वाटर बेल। राज्य में पड़ रही गर्मी में सरकारी स्कूलों के बच्चों को डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए घंटी बजाई जाएगी। स्कूलों में घंटी बजाकर बच्चों को स्वच्छ पानी पीने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इस अवधि में बच्चे लाइन में लगकर पानी पिएंगे। इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव उमा शंकर सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को एडवाइजरी के साथ निर्देश भी भेजा है। उन्होंने सभी जिलों में प्रतिदिन खैरियत प्रतिवेदन भी शाम छह बजे तक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। बता दें, गर्मी को देखते हुए पहले ही स्कूलों के समय में बदलाव किया गया है। सचिव ने कहा है कि अत्यधिक गर्मी से सबसे ज़्यादा बच्चे एवं शिक्षक प्रभावित हो रहे हैं। आने वाले कुछ दिनों में तापमान में और वृद्धि की आशंका है। इसके कारण डिहाइड्रेशन का भी खतरा रहता है। पूर्वी सिंहभूम में पांच हाथियों की मौत मामले में भारत सरकार ने साझा की रिपोर्ट। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के मुसाबनी वन क्षेत्र में 21 नवंबर 2023 को हाई टेंशन विद्युत तार की चपेट में आने से पांच हाथियों की मौत हो गई थी। इस मामले में आजसू पार्टी के जिला सचिव सह आरटीआई कार्यकर्ता संघ के केंद्रीय महासचिव कृतिवास मंडल ने वन एवं पर्यावरण मंत्रालय और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो भारत सरकार नई दिल्ली में शिकायत दर्ज कराई थी। भारत सरकार के सहायक निदेशक ने वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो अतुल चौधरी को जांच कर कार्रवाई करने का आदेश दिया था। कृतिवास मंडल को उपलब्ध कराई गई जांच रिपोर्ट में कहा गया है कि नौ हाथियों का झुंड स्वर्ण रेखा नदी को पार कर ऊपर बांधा वन क्षेत्र में प्रवेश किया था, जहां 21 नवंबर 2023 की रात्रि में हाईटेंशन विद्युत प्रवाह के तार के संपर्क में आने से झुंड में से पांच हाथियों की मौत हो गई थी। अड़सठ सौ सिपाहियों को झारखंड हाईकोर्ट की राहत, नई नियमावली के तहत होगी नियुक्ति। झारखंड हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश एस चंद्रशेखरन व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ से अड़सठ सौ सिपाहियों को बड़ी राहत मिली है। अदालत ने राज्य सरकार की सिपाही नियुक्ति नियमावली 2014 को चुनौती देने वाली पैंसठ याचिकाओं को खारिज कर दिया है। अदालत ने याचिकाओं को खारिज करते हुए कहा है कि सरकार को नियुक्ति नियमावली बनाने और उसमें संशोधन करने का पूरा अधिकार है। अदालत ने कहा है कि नियमावली के तहत हुई सभी नियुक्तियां वैध है और अदालत मामले में हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। बता दें, इन याचिकाओं पर 15 मार्च को सुनवाई पूरी करने के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। सुनील टुडू सहित अन्य प्रार्थियों की ओर से कहा गया था कि सरकार ने वर्ष 2014 में सिपाही नियुक्ति नियमावली संशोधित की थी। यह नियमावली पुलिस मैनुअल के प्राविधानों के खिलाफ है। नई नियमावली में लिखित परीक्षा के लिए निर्धारित न्यूनतम क्वालिफाइंग मार्क्स की शर्त भी गलत है। नई नियमावली को निरस्त कर देना चाहिए।
पलामू में बारातियों से भरी बस पलटी, दर्जन भर यात्री घायल। पलामू के हैदरनगर के बिलासपुर गांव के समीप शुक्रवार को निर्माणाधीन सड़क पर बारात से लौट रही एक बस पलट गई। इससे करीब दर्जन भर बाराती गंभीर रूप से घायल हो गए। ग्रामीणों के सहयोग से सभी घायलों को आनन फानन में बस के अंदर से निकाला गया। सभी घायलों को हुसैनाबाद अनुमंडलीय अस्पताल पहुंचाया गया। जानकारी के मुताबिक बस संख्या बी आर पैंतालीस पी बासठ जीरो तीन गुरुवार को हैदरनगर के सढ़िया पंचायत के चेलाडीह गांव से बारात लेकर बिहार राज्य के औरंगाबाद जिला के बिराहिमपुर गई थी। शादी संपन्न होने के बाद बारातियों को बैठाकर बस चेलाडीह गांव लौट रही थी। इसी बीच चेलाडीह से एक किलोमीटर पूर्व अचानक बिलासपुर गांव के नागा बाबा के समीप निर्माणाधीन सड़क पर बस अनियंत्रित होकर पलट गई। हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट तैयार। ईडी की गिरफ्तारी के खिलाफ पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। इस मामले में 29 अप्रैल को सुनवाई होने की संभावना है। हेमंत सोरेन ने छप्पन दिनों बाद भी हाई कोर्ट द्वारा आदेश नहीं सुनने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल की है। बता दें कि हेमंत सोरेन की ओर से ईडी की गिरफ्तारी के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। सभी पक्षों को सुनने के बाद हाई कोर्ट ने 28 फरवरी को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था, लेकिन इस मामले में अभी तक फैसला नहीं सुनाया है। इसी मामले को लेकर हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। पलामू के पड़वा और पाटन के वोटरों से एसपी ने किया संवाद। पलामू जिले के पड़वा और पाटन के इलाके में शुक्रवार को वोटरों का कॉन्फिडेंस बढ़ाया गया। Palamu SP Rishma Rameshan, SDPO Manibhushan Prasad, CRPF 112 battalion के assistant commandant PN Bhoi, Patan inspector, Patan Padwa CO, Patan थाना प्रभारी लाली जी और पड़वा थाना प्रभारी चंद्रशेखर यादव समेत कई पुलिस अधिकारी मौजूद थे। एसपी ने पड़वा के मझिगांव के इलाके में 90 वर्ष की एक महिला वोटर से संवाद किया और कहा है कि उसके घर से सटे मतदान केंद्र है, जाकर हर हाल में मतदान करना है। एसपी ने ग्रामीण महिला से संवाद स्थापित करने के लिए स्थानीय भाषा में बातचीत की ताकि महिला को अपनापन लगे एवं आसानी से बात भी समझ जाए। इसके अलावा एसपी ने वहां उपस्थित अन्य ग्रामीणों से भी संपर्क साधा एवं 13 मई को अपने अपने मतदान केंद्र पर जल्द पहुंचने की सलाह दी गई है। चुनाव आयोग को हिम्मत नहीं हुई कि पीएम मोदी को भेजे नोटिस। सुप्रियो भट्टाचार्य। झारखंड मुक्ति मोर्चा के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने भारत निर्वाचन आयोग की ओर से दो राष्ट्रीय दलों के स्टार प्रचारकों के संबंध में नोटिस भेजे जाने पर कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग ने दो राष्ट्रीय दलों को दो नोटिस भेजा है। दोनों पार्टियों से स्टार प्रचारकों के बारे में स्पष्टीकरण मांगा है। सुप्रियो शुक्रवार को हरमू स्थित पार्टी कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन में पत्रकारों से मुखातिब होते हुए बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग ने ऐसी परंपरा की शुरुआत पहली बार की है, क्योंकि यह जो मांग प्रधानमंत्री की है, चुनाव आयोग को हिम्मत नहीं हुई कि पीएम मोदी को नोटिस भेजा जाए।
जब चुनाव की प्रक्रिया शुरू होने के बाद कांग्रेस प्रवक्ता को नोटिस भेजकर स्पष्टीकरण मांगा गया है। दूसरा स्पष्टीकरण दिलीप घोष से मांगा गया। पीएम को नोटिस क्यों नहीं, यह बड़ा प्रश्न है। धनबाद का राजा तालाब बना मैदान, पानी को तरस रहे लोग। धनबाद के सराय ठेला के ओजोन गैलेरिया के पीछे स्थित राजा तालाब का अस्तित्व खत्म होने की कगार पर पहुँचने के बाद इलाके के लोग बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। नगर निगम ने तालाब के सौंदर्यीकरण के लिए जीर्णोद्धार कार्य शुरू किया था। तालाब का पानी निकालने के लिए सहयोगी नगर से आठ लेन को जोड़ने वाली मुख्य सड़क को कोड़कर सारा पानी निकाल दिया गया। जोर शोर से जेसीबी के माध्यम से मिट्टी निकालने का काम शुरू हुआ। इसी बीच वासेपुर के असद हुसैन ने तालाब की जमीन को अपना बताते हुए हाई कोर्ट में याचिका दायर की है, जिसके बाद हाई कोर्ट ने नगर निगम को काम रोकने का आदेश दिया। बता दें कि धनबाद राजा तालाब पर सीधे तौर पर इलाके की बड़ी आबादी निर्भर है। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी बोले, खतरे में लोकतंत्र। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने कहा है कि आज संविधान एवं लोकतंत्र खतरे में है। भाजपा समाज को बांटने का काम कर रही है। प्रकृति पूजक आदिवासियों के सरना धर्म कोड की मांग को राज्य की गठबंधन सरकार ने सदन से पारित कर केंद्र की भाजपा सरकार को भेजा गया, लेकिन भाजपा सरना सनातन को एक बताने की जबरन कोशिश में लगी हुई है और आज तक मामला को लटका कर रखी है। कांग्रेस पार्टी पाँच न्याय पच्चीस गारंटी देने जा रही है। इससे आरक्षण का हक संवैधानिक संशोधन द्वारा 50 प्रतिशत सीमा हटाकर एससी, एसटी, ओबीसी को आरक्षण का पूरा हक देगी। जल जंगल जमीन का कानूनी हक देगी। वे धुमकुड़िया करमटोली चौक में विभिन्न आदिवासी संगठनों व इंडिया गठबंधन के प्रतिनिधियों की बैठक को संबोधित कर रहे थे। Jharkhand की चार लोकसभा सीटों से 18 प्रत्याशियों के नामांकन रद्द। लोकसभा चुनाव के पहले चरण को लेकर दाखिल किए गए नामांकन की शुक्रवार को स्क्रूटनी हुई। इनमें चार लोकसभा सीट से 18 प्रत्याशियों का पर्चा रद्द कर दिया गया, जिसमें खूंटी लोकसभा से नौ प्रत्याशी, लोहरदगा से दो, सिंहभूम सीट से सात और पलामू से किसी भी प्रत्याशी का नामांकन रद्द नहीं हुआ है। इसके बाद अब मैदान में सैंतालीस प्रत्याशी बचे हैं। हालाँकि वापसी की अंतिम तिथि उनतीस अप्रैल है। इसके बाद कोई भी उम्मीदवार अपना नाम वापस नहीं ले सकता। बोकारो के झुमरा पहाड़ पर नक्सलियों ने की फायरिंग। सीआरपीएफ Jharkhand जगुआर और जिला पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के कमांडर वीरसेन उर्फ चंचल व उसके दस्ते के झुमरा पहाड़ क्षेत्र में आने की सूचना पर छापेमारी अभियान चलाया। इस दौरान पहाड़ से सुरक्षा बलों पर एक राउंड फायरिंग की गई। जाँच के दौरान जवानों ने नक्सलियों के ठिकानों को ध्वस्त कर दिया है। शुक्रवार को तेंदुघाट स्थित अनुमंडल कार्यालय में एसडीपीओ वशिष्ठ नारायण सिंह ने पत्रकारों को यह जानकारी दी है। बता दें, तेंदुघाट स्थित अनुमंडल कार्यालय में एसडीपीओ ने बताया है कि गुरुवार की रात सीआरपीएफ, Jharkhand जगुआर एवं जिला पुलिस ने संयुक्त छापेमारी अभियान चलाया है। इस दौरान संध्या समय ललपनिया थाना प्रभारी एवं Jharkhand जगुआर एजी पंद्रह की सर्च टीम लालगढ़ टोला लयोगढ़ पार कर रही थी, तभी जंगल की तरफ से एक फायर हुआ। सर्च टीम ने उस दिशा में पीछा किया, लेकिन जंगल का लाभ उठाकर नक्सली भाग निकले। तलाशी के दौरान जंगल से एक भरठुआ बंदूक बरामद किया गया है। खूंटी लोकसभा सीट से नौ उम्मीदवारों का नामांकन रद्द। Jharkhand लोकसभा चुनाव को लेकर पहले चरण के मतदान के लिए नामांकन समाप्त हो गई है। शुक्रवार को दाखिली पर्चे की स्क्रूटनी की गई, जहां खूंटी सीट से नौ प्रत्याशियों का नामांकन रद्द कर दिया गया है। इन सीट से कुल सोलह लोगों ने नामांकन किया था। इसके बाद अब सिर्फ सात प्रत्याशी ही मैदान में रह गए हैं। जिन उम्मीदवारों का नामांकन अस्वीकार किया गया है उनमें अबुआ Jharkhand पार्टी के सोमा मुंडा, भागीदारी पार्टी पी के Jaipal Munda, Ambedkarite party of India के समडोंग गुड़िया शामिल हैं। Jharkhand के आंदोलनकारियों की तीन माह का पेंशन आवंटित। Jharkhand सरकार ने तेईस जिलों गढ़वा को छोड़कर आंदोलनकारियों के लिए पेंशन मद में तीन माह की बकाया राशि चार करोड़ छब्बीस लाख संतावन हजार रुपये का आवंटन कर दिया है। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी आवंटन पत्र सभी जिलों के उपायुक्तों को भेज दिया गया है। इनमें सर्वाधिक राशि पैंसठ लाख पूर्वी सिंहभूम के आंदोलनकारियों के लिए आवंटित की गई। वहीं जमशेदपुर के आंदोलनकारियों का एरिया मद में अभी भी तीन करोड़ से अधिक का बकाया है। बता दें, Jharkhand आंदोलनकारी मंच के प्रदेश संयोजक संजय लकड़ा ने बताया कि पूर्वी सिंहभूम के आंदोलनकारियों को सर्वाधिक राशि पैंसठ लाख आवंटित की गई है। ये Jharkhand के किसी भी जिले के आंदोलनकारियों को मिलने वाली सर्वाधिक राशि है। इसके बाद दुमका जिला के आंदोलनकारियों को बयालीस लाख और गिरिडीह जिले को अड़तीस लाख रुपए मिलेंगे। Jharkhand में चल रही लू, हीट वेव का अलर्ट जारी। Jharkhand में लोगों को लगातार गर्मी का प्रकोप झेलना पड़ रहा है। मौसम विभाग ने बताया है कि 30 अप्रैल तक Jharkhand के अधिकतर जिलों में हीट वेव का प्रकोप रहेगा। बता दें, सरायकेला खरसावां का उच्चतम तापमान चौवालीस पॉइंट आठ डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख और मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने शुक्रवार को यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि पिछले 24 घंटा के दौरान सरायकेला खरसावां जिले में कहीं-कहीं उष्ण लहर चल रही है। वहीं मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि 27 और 28 अप्रैल को आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, लेकिन Jharkhand का मौसम शुष्क ही रहेगा। वहीं 29 और 30 अप्रैल को आसमान साफ रहेगा, कहीं भी बारिश होने का आसार नहीं है, इसलिए गर्मी से अभी राहत नहीं मिलेगी, इसकी कोई संभावना नहीं दिख रही है। गुमला में शादी की खुशियां गम में बदली। गुमला जिले के रायडीह में शादी समारोह के दौरान मिट्टी पूजा रस्म कर नाचते गाते लौट रहे लोगों को बोलेरो ने रौंद दिया है। इसमें एक की मौत हो गई, जबकि तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इन्हें तत्काल अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद छटकू नायक को मृत घोषित कर दिया। घायलों को बेहतर इलाज के लिए गुमला सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया है। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस पहुंची और मामले की जानकारी लेकर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बता दें, सड़क हादसे की यह घटना गुरुवार रात्रि करीब 12 बजे की है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रायडीह के सामने एक बोलेरो ने शादी समारोह के दौरान मिट्टी पूजा रस्म कर नाचते गाते घर लौट रहे लोगों को रौंद दिया है।
लोहरदगा से देसी कट्टा के साथ युवक गिरफ्तार। लोहरदगा में बगड़ू थाना की पुलिस ने एक देसी कट्टा समेत तीन जिंदा कारतूस के साथ एक को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी पुलिस अधीक्षक हरीश बिन जामा के निर्देश पर हुई है। जानकारी के मुताबिक बगड़ू पुलिस की टीम ने उक्त व्यक्ति की तलाश में मरहू गांव पहुंची और उसे गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल इस मामले पर पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज कर ली है। घटना के संबंध में मिली सूचना के मुताबिक लोहरदगा पुलिस को गांव वालों से खबर मिली कि एक युवक देसी कट्टा लेकर गांव में घूमता है, जहां वह बात बात पर लोगों को अपनी धौंस दिखाता रहता है। इसकी जानकारी जैसे ही पुलिस अधीक्षक हरीश बिन जामा को हुई, उन्होंने बगड़ू थाना प्रभारी को मामले की जांच कर आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया। देवघर से रंगदारी मामले में तीन युवक गिरफ्तार। देवघर नगर थाना अंतर्गत बैद्यनाथ धाम स्टेशन के आगे कास्टर टाउन अमरधाम गली में कुछ लड़कों द्वारा पिस्टल गोली का भय दिखाकर रंगदारी मांगने की सूचना पर एसपी राकेश रंजन द्वारा गठित एसआईटी छापेमारी के लिए पहुंची। एसडीपीओ श्रीवास्तव के नेतृत्व में त्वरित कार्रवाई करते हुए उक्त एसआईटी ने आपराधिक किस्म के तीन युवकों को पिस्टल सहित छह गोलियों के साथ गिरफ्तार किया है। बता दें, नगर थाने में आयोजित पत्रकार वार्ता में एसडीपीओ ने बताया कि गिरफ्तार किए गए युवक में कास्टर टाउन अमरधाम मोहल्ला निवासी बउआ सिंह उर्फ संदीप सिंह शामिल है। रांची के मांडर कॉलेज पहुंची तीन सदस्यीय जांच कमेटी। रांची विश्वविद्यालय अंतर्गत मांडर कॉलेज में वित्तीय अनियमितता मामले में शुक्रवार को तीन सदस्यीय कमेटी ने वित्त से जुड़े कई कागजात जब्त कर अपने साथ ले गई है। कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा के निर्देश के आलोक में विश्वविद्यालय के proctor doctor Mukund Chandra Mehta, internal audit coordinator Ajay Prakash तथा विश्वविद्यालय वित्त विभाग के सुमित कुमार दिन में कॉलेज खुलते ही जांच करने पहुंचे। कमेटी के सदस्यों ने दिन भर कागजात की जांच की तथा अधिकारियों और कर्मचारियों से आवश्यक पूछताछ की। इसके बाद सभी जब्त कागजात तीन बड़े बड़े कार्टून में सील बंद कर शाम से उसे विश्वविद्यालय मुख्यालय में सुरक्षित रखा। जब्त सामानों में डेली कलेक्शन रजिस्टर सहित चालान, कैशबुक, मनी रिसिप्ट, बैंक खाता सहित अन्य महत्वपूर्ण कागजात हैं। जेपीएससी ग्यारहवीं मुख्य परीक्षा के लिए 16 मई तक आवेदन। Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा ग्यारहवीं, बारहवीं तथा तेरहवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि 16 मई 2024 निर्धारित की गई है। इसमें प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे, जबकि ऑनलाइन आवेदन की डाउनलोडिंग प्रति व सौ अभिप्रमाणित वांछित कागजात की छाया प्रति 28 मई 2024 तक आयोग कार्यालय में परीक्षा नियंत्रण के नाम से निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट से जमा करने होंगे। सरकारी नौकरी करने वाले अभ्यर्थियों को संबंधित विभाग से एनओसी लेना भी होगा। वहीं मालूम हो कि कुल 342 पद के लिए प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण सात हज़ार ग्यारह अभ्यर्थी का चयन मुख्य परीक्षा के लिए किया गया है।
सुप्रीम कोर्ट की अनुमति के बिना जारी नहीं होगा सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा का रिजल्ट। सुप्रीम कोर्ट ने सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा का परिणाम जारी करने पर रोक लगा दी है। शुक्रवार को जस्टिस जे के महेश्वरी एवं जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ में Jharkhand शिक्षक पात्रता पास अभ्यर्थी परिमल कुमार एवं अन्य की याचिका पर सुनवाई हुई है। सुनवाई के दौरान अदालत ने Jharkhand सरकार और जेएसएससी से कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की अनुमति के बिना परिणाम जारी नहीं किया जाए। यह मामला अभी अदालत में विचाराधीन है, इसलिए बिना अनुमति परिणाम जारी करने पर रोक रहेगी। इस मामले की अगली सुनवाई जुलाई के पहले सप्ताह में होगी। सहायक आचार्य के लिए हिंदी की परीक्षा शनिवार से शुरू हो रही है। धन्यवाद।